नॉर्मल डिलीवरी के लिए labour pain लाने के लिए अगर आप इन उपायों को करोगे तो आपको 100 परसेंट labour pain आ जाएगा। इन उपायों को फ्रेंड्स अगर आपका ड्यू डेट निकल गया है तो भी कर सकते हो, ड्यू डेट नहीं निकला है, अभी ड्यू डेट में एक दो दिन बाकी है तो भी कर सकते हो आप। अगर इन उपायों को करोगे तो 100 परसेंट आपका जो है नॉर्मल डिलीवरी का जो भी हार्मोन है रिलैक्सन और ऑक्सीटोसिन वो उत्पन्न होने लगेगा और आपको नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाएगी। तो कौन-कौन से उपाय हैं, कौन-कौन सी चीज़ है जिसको कि आपको करना जो बिल्कुल ज़रूरी है अगर आपका labour pain नहीं आ रहा है, ड्यू डेट पास में आ गया है। और अगर अब मैं आपको वीक से बताऊं तो आपका अड़तीस वीक पूरा हो जाना चाहिए तो ही इन उपायों को आपको करना है। दूसरी बात, अगर महीने से बताऊं तो आपको नाइन नौवें महीने का एक हफ्ता निकल गया हो या फिर दस दिन बारह दिन निकल गया हो तो ही आपको इन उपायों को करना चाहिए, वरना पहले आपको नहीं करना चाहिए। नहीं तो इन उपायों को पहले कर लोगे तो आपको प्रीटर्म डिलीवरी होने का संकेत मिल मिलने लगेगा और ख़तरा बढ़ जाएगा। तो कौन-कौन से उपाय हैं, उस उपायों को जानिए। और फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए अगर अच्छा लगे तो, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए और जो भी क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। सबसे पहला उपाय है फ्रेंड्स कि आप अपने निप्पल का मसाज करिए। अगर आप अपने निप्पल का मसाज करती हैं तो इससे क्या होता है कि आपके अंदर नॉर्मल डिलीवरी वाले हार्मोन बनने लगते हैं, ऑक्सीटोसिन और रिलैक्सन हार्मोन। और रिलैक्सन हार्मोन तो पहले ही बनने लगते हैं जो कि आपके जॉइंट्स को ही लूज करने लगते हैं, और ऑक्सीटोसिन हार्मोन बनने लगते हैं जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी जो है नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस प्रोसेस होने लगती है। तो आप अपने निप्पल का पाँच मिनट एक साइड निप्पल का मसाज करिए, पाँच मिनट एक साइड निप्पल का मसाज करिए। तो आपको अपने निप्पल का मसाज करने हैं। दूसरा जो उपाय है आपको करने हैं, दूसरा उपाय आपको करने हैं कि आपको अगर हो सके तो आप इसमें रिलेशन इस समय भी रख सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स रिलेशन रखोगे तो भी आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। अगर आपको जो है labour pain नहीं आ रहा है तो labour pain आने लगेगा। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ समझना है कि जो रिलेशन रखोगे उस रिलेशन में आपके पेट पे दबाव नहीं बनने चाहिए। अगर आपके पेट पे दबाव बनेगा तो ये चीज़ आपको नुकसान करेगी, तो आपके पेट पे दबाव बिल्कुल भी नहीं बनने चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स रिलेशन के बाद आप जो है अनानास यानी कि पाइनएप्पल और पपाया, पपीता, अनानास और पपीते, पाइनएप्पल और पपाया दोनों का इस्तेमाल आप कर सकते हो। इसको क्या, इसको आप काट लीजिए और काट के ये नहीं कि बहुत ज़्यादा आपको खा लेना है, नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं खाना है, थोड़ी सी अमाउंट में लेके खाना है, नहीं तो इससे क्या होता है लूज मोशन भी आपको होना शुरू हो जाएगा। तो इसको भी आप अपने डाइट में इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स अब अभी तो विंटर का सीज़न है तो आप गुनगुने पानी से नहा, जो है नहाइए। गुनगुने पानी अगर गुनगुने पानी से नहाओगे, गुनगुने पानी से अगर आप अच्छे से बाथ लोगे तो भी आपको नॉर्मल डिलीवरी के हार्मोन बनने लगते हैं और नॉर्मल डिलीवरी का जो है हार्मोन जो उत्पन्न होने लगते हैं, जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल होने लगती है। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, कितनी महिलाओं को आपने देखा होगा कि labour pain ही नहीं आ रहा है, labour pain नहीं आ रहा है या फिर pregnancy के कोई सिम्टम्स भी नज़र नहीं आते हैं, तो किस बुनियाद पे hospital जाएंगे? Hospital जाएंगे तो डॉक्टर तुरंत आपको घर पे घर पे भेज देगा कि आप घर पे जाइए। वैसे भी अगर आपको जो है नॉर्मल डिलीवरी का कोई भी प्रोसेस नहीं आएगा तो घर ही पे रहना पड़ेगा। और जब ड्यू डेट ख़त्म हो जाती है, ड्यू डेट के एक वीक दो वीक बाद भी अगर आपकी डिलीवरी नहीं होती है तो डॉक्टर बुला के आपको सीजर कर देते हैं। अगर हो जाती है तब तो कोई बात नहीं, अगर नहीं होती है तो सीजर तो करना ही पड़ेगा, ये तो जो है लास्ट काम है सीजर ना, तो सीजर तो करना ही पड़ेगा। लेकिन अपने उपायों को उपाय करने से क्यों चूके, तो उपाय इन उपायों को आप ज़रूर करिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल करना है। जैसे कि आप उकड़ू अवस्था में बैठेंगी तो वैसे ही आपको इंडियन टॉयलेट के इंडियन टॉयलेट में बैठना है, आपको वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल नहीं करना है। इंडियन टॉयलेट में बैठेंगी, उठेंगी तो इसमें क्या होता है, बैठेंगी, जैसे कि बैठेंगी टॉयलेट करने के लिए बैठेंगी, पोटी करने के लिए बैठेंगी, तो उतने देर आपका एक्सरसाइज हो रहा है, आपका काम भी हो रहा है, साथ साथ एक्सरसाइज भी हो रहा है। क्योंकि उसमें क्या होता है कि आपका वेजाइना पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और वेजाइना पे प्रेशर पड़ता है तो उसमें क्या होता है कि जब वेजाइना पे प्रेशर पड़ता है तो आपके सर्विक्स का मुंह खुलने खुलने का संकेत बढ़ जाता है और labour pain आने का भी संकेत बढ़ जाता है। तो आपको इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको एक और काम करना चाहिए कि आपको वॉकिंग ज़रूर करने चाहिए। वॉकिंग करने से आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि अगर आप बीस मिनट सुबह कर लिया, फिर दस मिनट दस मिनट ही सुबह कर लीजिए और दस पंद्रह मिनट शाम को कर लीजिए। इन दोनों ई अगर सुबह शाम वॉकिंग करोगे तो इससे क्या होगा, इससे आपका जो है शिशु ग्रेविटी के कारण नीचे की तरफ अपना खिसकना शुरू कर देगा और जब नीचे की तरफ खिसकना शुरू कर देगा तो आप जानते हो जानते ही हो कि labour pain आना शुरू हो जाएगा, तो आपको नॉर्मल डिलीवरी भी पॉसिबल हो जाएगी। तो आप वॉकिंग ज़रूर करिए। वॉकिंग करने के साथ साथ आप हो सके तो बटरफ्लाई एक्सरसाइज भी कर लीजिए या फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइज तो आपको करने ही करने हैं। आप थोड़ा बहुत सीढ़ियों पर चढ़िए उतरिए, इससे भी आपको नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस आसान हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, एक काम और आपको करना है कि जब आपका labour pain शुरू हो जाता है तो कोई भी मतलब कि labour pain नहीं, कोई भी चीज़ हो रहा है, जैसे कि पानी की लीकेज हो रही है, स्पोर्टिंग हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, म्यूकस प्लग बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और उसके साथ labour pain नहीं आ रहा है, तो hospital जाइए। Hospital जाएंगी तो उसमें क्या होता है कि डॉक्टर आपको induce labour का labour इंड्यूस करा देते हैं, यानी कि आर्टिफिशियल labour इंड्यूस करा देते हैं, जिससे कि आपको labour pain शुरू हो जाता है और आपको नॉर्मल डिलीवरी होने का चांस बढ़ जाता है। और घर पे रहोगे तो घर पे रहोगे तो बच्चे को ही नुकसान होगा और तो कुछ होने वाला नहीं है। तो इन सारे चीज़ों को अगर आप इस्तेमाल करोगे तो आपको labour pain नहीं आ रहा है तो labour pain आने लगेगा और जब labour pain आने लगेगा तो आपको पता है कि डिलीवरी होने लग, डिलीवरी जो है डिलीवरी डिलीवरी की प्रोसेस आसान हो जाएगी। क्योंकि आजकल ये कंडीशन चल गया है कि ना तो labour pain आ रहे हैं, ना तो नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो रही है। labour pain आ ही नहीं रहे हैं तो नॉर्मल डिलीवरी होगी कहाँ से? कितनी मतलब मैं बता दूँ कि दस में से सात केस ऐसे हैं जिसका कि लेबर ही पेन नहीं आ रहा है। तो आप ऐसा काम करिए जिससे कि आपको labour pain आए और labour pain आएगा तो आपकी डिलीवरी भी आसान हो जाएगी। तो आई होप फ्रेंड्स कि इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिला होगा। तो चैनल को प्लीज़ रिक्वेस्ट है ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को पूरा देखा करिए, स्किप कर करके देखोगे तो कुछ नॉलेज मिलने वाला नहीं है, कुछ नॉलेज नहीं मिलेगा तो क्या फ़ायदा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। Thank you.